29 अपरिल यानि कि कल रात से सर्चिंग ऑपरिशन शुरू किया गया था जो जाकर आज सुबह 6 बजे जहां पर नारायनपूर और कांकेर का सीमा मिलता है अबूजमार चेतर में वहां पर नक्सलियों से मुट्वेड हुई और उसमें 3 महिला और 6 बुरुस नक्सली मारे गए हैं कोई भी जवान हताहत नहीं हुआ है किसी को खरोज भी नहीं आई AK-47 राइफल जब्थ हुआ है और बहुत सारे और आयूद जब्थ हुए है एमिनेशन बहुत जब्थ हुआ है उनका रसत खाने पीने का कामसामान वह भी जब्थ हुआ है इस सारी चीज़ें जब्थ हुई है परन्तु अभी 9 नक्सलियों के 100 बरामत किया जा चुके हैं हमारे कोई जवान उनको खरोज भी नहीं आई है लगभग 45 किलमेटर मुख्याले से 45 किलमेटर दूर जाकर के यह उपरिशन किया गया है यह बहुत बड़ी सफलता है सफलता के लिए DRG और STF के जवान जिनके संयुक्त पार्टी ने यह उपरिशन किया था वो बधाई के पात रहें और सभी लोग बधाई के पात रहें मैं पुना इस समय भी आगरह करता हूँ नक्सलियों से उन में भटक चुके लोगों से कि विश्टोदेव जी की सरकार बाची चर्चा के माध्यम से इस मसले का हल चाहती है हर हाल में कोई एक नक्सलि कोई दो नक्सलि कोई छोटा ग्रूप या कोई बड़ा ग्रूप जो भी बात करना चाहें वीडियो कॉल के माध्यम से बात करना चाहें या किसी मेडियेटर के दुरू बात करना चाहें पुनरवास की अच्छी विवस्थाओं के साथ उनसे आगरा है वो मुख्यधारा में वापस लोटें और समाज के साथ आगे बढ़ें बस्तर में शांती हो बस्तर के गाओं तक विकास बहुत सके बस इसी प्राथना के साथ